नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे channel Urjaa the energy DivineLight में। आज हम बात करेंगे एंजल नंबर्स के बारे में। एंजल नंबर्स वो नंबर होते हैं जो हमें कुछ संकेत देते हैं। ये एक सीक्वेंस में हमें दिखाई देते हैं और ये हमें दिखाई भी तभी देते हैं जब एंजल्स हमें कुछ संकेत करना चाहती हैं। एक्चुअल में एंजल्स हमारे आसपास हमेशा होते हैं। आपने महसूस किया होगा कि कोई व्यक्ति, आपका रिश्तेदार, आपका फ्रेंड या कोई और आपके लिए लकी साबित होता है, उसकी सलाह आपके लिए सफलता देने वाली होती है। तो ये क्या है? ये भी आपके जीवन का एंजल है जिसे आप पहचान पाते हैं या नहीं, ये आपकी अपनी समझ पर डिपेंड करता है। तो इसी तरह से कुछ एंजल्स हमारे आसपास हमेशा रहते हैं जो हमें संकेत देते रहते हैं एंजल नंबर्स के रूप में। एंजल नंबर्स रिपीटेशन में हमको दिखते हैं और अगर हम उन संकेतों को पहचानना जानते हैं तो कोई भी महत्वपूर्ण कार्य जो हम करना चाहते हैं, शुरू करना चाहते हैं या कर रहे हैं, उसे हमें आगे बढ़ाना है या नहीं बढ़ाना है, इसका एकदम से सटीक निर्णय ले सकते हैं। तो आज मैं आपसे इसी बारे में बात करूंगी कि एंजल नंबर्स कैसे होते हैं और उन्हें किस तरह से हमें डिकोड करना है। आपने अक्सर देखा होगा कि आपको कोई एक ही नंबर बार-बार दिखाई देता है। उसका बार-बार दिखाई देना ही ये है कि आपको एंजल्स को संकेत दे रहे हैं। हाँ, अगर आप किसी पर्टिकुलरली किसी नंबर को देखना चाहते हैं और आपको, आप अवेयर हैं उस नंबर के बारे में और फिर जानबूझ करके उसे आप देख रहे हैं, तो ये इसे हम संकेत नहीं मानेंगे। संकेत वो है कि आपको अचानक, अचानक ही वो दिखता है और बार-बार दिखता है। और कई बार तो जब आपकी इंट्यूशन पावर अच्छी होती है तो आप सपने में भी वो नंबर देखते हैं, वो नंबर फ्लैश कर जाता है। आप सब, कोई सपना देख रहे होते हैं और वो कहीं आपको घ-, घड़ी में टाइम के रूप में या कहीं भी वॉल पर लिखा हुआ सपने में भी आपको वो नंबर दिखने लगता है। तो ये नंबर होते हैं रिपीटेटिव वे में, जैसे कि वन है तो वन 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 तीन बार होगा, या वन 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 चार बार होगा, या टू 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 या थ्री थ्री थ्री, इस तरीके से ये नंबर्स होते हैं। आप अक्सर रास्ते में जा रहे होते हैं और आपको गाड़ियों के नंबर दिखते हैं। गाड़ियों के नंबर में आप देखेंगे कि आपको एक ही नंबर बार-बार दिख रहा है। गाड़ियां तो बहुत निकल रही हैं, लेकिन आपका ध्यान जब भी जा रहा है तो किसी एक पर्टिकुलर नंबर पर ही जा रहा है। तो एंजल्स आपको कुछ संकेत दे रहे हैं। और आज हम बात करेंगे वन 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 के बारे में। अगर आप कहीं रास्ते में जा रहे हैं, घर में हैं, घड़ी पर नज़र पड़ती है, आपको वन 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 दिखाई देता है, आप मोबाइल में कुछ काम कर रहे हैं और बैटरी आपको वन वन में दिखाई देने लगती है या उस पर समय आपको वन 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 में दिखाई देने लगता है तो ये संकेत है कि आपको एंजल्स कुछ कहना चाह रहे हैं। आपके मन में कोई अगर उथल पुथल मची हुई है तो आप इस नंबर के संकेत को समझिए और उसके अनुसार काम करिए। One one one, angel number one one one, ये हमें क्या बताता है? ये बताता है कि आपको निगेटिविटी से दूर रहना है, आपको नकारात्मक लोगों से दूर रहना है, नकारात्मक विचारों से दूर रहना है, नकारात्मकता को अपने आसपास भी बिल्कुल भी फटकने नहीं देना है। आपको पॉजिटिव रहना है, पॉजिटिव थिंकिंग रखनी है, पॉजिटिव वे में सोचना है और जो आपकी इनर वॉइस है, आपका दिल जो कह रहा है, उसको आपको ध्यान से सुनना है, समझना है और उसके अकॉर्डिंग फिर आपको निर्णय लेना है। अगर आपको वन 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 लगातार दिख रहा है, कई दिन से दिख रहा है और आप कोई निर्णय और अनिर्णय की स्थिति में फंसे हुए हैं, तो आपको ये करना है कि आप अपनी इनर वॉइस को सुनें, अपने आप को सुनें, अपने आप से बातचीत करें। दूसरों से तो सभी लोग बात करते हैं, लेकिन अपने आप से बात करना सभी को नहीं आता है। तो आपको अब अपने आप को सुनना है और पॉजिटिव रहना है और एंजल्स का आशीर्वाद आपके साथ है, उस तो उस आशीर्वाद को आप अपने साथ लेते हुए आगे बढ़िए। और एक बात और, एंजल्स जो संकेत देते हैं, जो स्ट्रॉन्ग इंट्यूशन जो देते हैं आपको, वो तभी देते हैं जब आप एंजल्स से कनेक्ट होते हैं। एंजल से कनेक्ट होना भी ज़रूरी है, उन पर बिलीव होना, उन पर फेथ होना भी आपका ज़रूरी है, तभी आप एंजल्स के इंडिकेशंस को समझ पाएंगे, जान पाएंगे और उसका लाभ उठा पाएंगे। इसके साथ साथ चलिए आज हम टू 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 के बारे में भी बात कर लेते हैं। इसके अलावा जो नंबर्स हैं उनके बारे में फिर किसी और वीडियो में बात करेंगे। अगर आपको टू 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 बार बार दिख रहा है, कहीं किसी कैलेंडर में, कहीं किसी <clears throat> watch में, कहीं फ़ोन में, कहीं गाड़ियों के नंबर में, कहीं वॉल पर लिखा हुआ, मतलब कि आपको बार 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 रिपीटेटिव वे में टू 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 दिखाई दे रहा है, तो इसका अर्थ है कि एंजल्स आपको संकेत दे रहे हैं कि आपने जो भी कार्य शुरू किया है जो भी कुछ कर रहे हैं, उसमें असमंजस की स्थिति में ना रहें, आगे बढ़ें, आगे आपको इसमें सफलता मिलने वाली है। और अपने प्रति और दूसरों के प्रति भी ईमानदार रहें, बी ऑनेस्ट। फिर आपको सफल होने से कोई भी नहीं रोक सकता है। असमंजस की स्थिति को बिल्कुल त्याग दीजिए और आगे बढ़िए। टू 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 यही आपको इंडिकेट कर रहा है, यही आपको एंजल्स कह रही हैं। तो एंजल्स की भाषा को सुनना शुरू कीजिए, समझना शुरू कीजिए। और एंजल्स हमेशा हमारे साथ होते हैं। आ, हर व्यक्ति के लिए कोई ना कोई एंजल्स आसपास में अवश्य होती है। वो किसी व्यक्ति के रूप में होते हैं तब तो वो आपको सीधे सीधे ही सलाह दे देते हैं, लेकिन जब ये अज्ञात होते हैं, हमारे आसपास होते हैं, लेकिन हम उन्हें देख नहीं पाते हैं, तो वो हमें नंबर्स के रूप में इंडिकेट करते हैं, जिसे हमें समझना होगा। आज के लिए इतना ही। अगर आपको एंजल नंबर्स के बारे में वीडियो अच्छा लगा है तो इसे कमेंट बॉक्स में आकर के बताइएगा अवश्य। आगे के नंबर्स फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी और सबसे बाद में मैं बताऊंगी ज़ीरो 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 के बारे में। ज़ीरो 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 जो कि एक बिगनिंग नंबर भी है और ये डिनोट करता है एंड को भी, अंत को भी दर्शाता है और ये शुरुआत को भी दर्शाता है। तो one two three four five six seven eight और नाइन, और इसके बाद मतलब कि सबसे लास्ट में मैं आपके साथ ज़ीरो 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 के बारे में बात करूंगी। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।